Hello guys, hello my dear lovely students, कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing great और आशा करता हूं कि आप लोग का हेल्थ काफी अच्छा होगा। So guys, welcome back once again to a very important and exciting first lecture of chemistry. यानी आज से हम लोग केमिस्ट्री को पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं एंड ये जो लेक्चर रहेगा वो इंट्रोडक्शन लेक्चर, यानी आज के इस पर्टिकुलर लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं दैट केमिस्ट्री क्या होता है, केमिस्ट्री का ओरिजिनेट यानी उद्भव कहाँ से हुआ है, ठीक है, एकदम बेसिक जीरो, कहाँ से केमिस्ट्री आया है, ये वर्ड जो है केमिस्ट्री ये कहाँ से आया है, किसमें इसका योगदान रहा है, यानी कोई ना कोई तो होगा ना साइंटिस्ट जो इसमें रिसर्च वगैरह किया है, ताकि आज के टाइम पे हम लोग इतना जो जानते हैं चीज़ें, ठीक है, चाहे वो मैं बायोकेमिस्ट्री का बात करूं, मेडिकल केमिस्ट्री का बात करूं, इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री का बात करूं, या फिर अदर बहुत सारे हम लोग एरिया में केमिस्ट्री का यूज़ करते हैं। आप देख लो ना, आज के टाइम पे जो भी मेडिसिन वगैरह हम लोग खरीदते हैं, ठीक है, मेडिकल के फील्ड में आप देखोगे वहाँ भी केमिकल्स का यूज किया जाता है। इंडस्ट्री में देख लो, इंडस्ट्री में लाखों चीज़ों बनाया जाता है, आज के टाइम में मैन्युफैक्चर होता है, चाहे वो कार ले लो, व्हीकल ले लो, और कोई इंजन पार्ट ले लो, हर जगह पे केमिस्ट्री यानी केमिकल्स वगैरह का वहाँ भी यूज होता है, केमिकल पेंट होता है, केमिकल और तरह का डिफरेंट डिफरेंट तरह से यूज किया जाता है प्रोडक्ट वगैरह। इसके अलावा हम लोग जो टेक्सटाइल कपड़ा वगैरह बनाते हैं, ठीक है, कोई प्रोडक्ट बनाते हैं, वहाँ भी केमिकल्स का यूज होता है। यानी आज के टाइम पे विदाउट केमिस्ट्री आप लाइफ को इमेजिन नहीं कर सकते हो। दैट्स वाई केमिस्ट्री हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आखिर ये इसमें योगदान किसका रहा, यानी फादर ऑफ केमिस्ट्री कौन है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। ब्रांच कितना है केमिस्ट्री का, किन किन भागों में केमिस्ट्री को डिवाइड करा गया है, जैसे मैंने कहा ये वर्ड कहां से आया, फर्स्ट टाइम कौन इसको यूज किया था, यानी बहुत ही बेसिक बेसिक चीजों के बारे में डिस्कस करेंगे। और अदर एंड ये आपका जो इंट्रोडक्शन वीडियो है ये काफी इंपॉर्टेंट भी होने वाला है, क्योंकि आज ये पता चलेगा आपको कि आखिर ये केमिस्ट्री होता क्या है, ठीक है, हमारे लाइफ में केमिस्ट्री का क्या इंपॉर्टेंस है, कितना महत्व है हमारे लाइफ में, और केमिस्ट्री को किन किन भागों में डिवाइड करा गया, इसके पितामह कौन है, फादर कौन है, सब चीज के बारे में आज के पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद धीरे धीरे करके हम लोग बेसिक से लेकर एडवांस तक ही चलेंगे। अभी मैं जीरो से स्टार्ट करूंगा, एडवांस तक ले जाऊंगा, ताकि आज के टाइम पे अगर कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम में आप बैठते हो तो वहां पर अच्छा नंबर सिक्योर कर पाओ। देखो केमिस्ट्री हमेशा बच्चों को डिफिकल्ट लगता है, क्योंकि फिजिक्स का मैं अगर बात करूँ तो कोई भी बच्चा जो है फिजिक्स में अच्छा खासा रहता है, खासकर मैं बात करूंगा जो बच्चा साइंस वगैरह लेता है वो फिजिक्स अच्छी तरह से पढ़ लेता है, इजंट इट। बायोलॉजी का बात किया जाए तो बायोलॉजी भी चलो किसी तरह करके वो कर लेता है, लेकिन केमिस्ट्री में जो इतना कंपाउंड वगैरह है, रिएक्शन वगैरह है, फॉर्मूलाज है, ठीक है, जिसमें बच्चा को काफ़ी डिफिकल्ट होता है। सबसे डर इसी सब्जेक्ट में लगता है स्टूडेंट को। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री हो गया, इनऑर्गेनिक हो गया, तो मैं क्या करूँगा, बहुत ही आसान और सिंपलर भाषा में एग्जाम्पल देके आप लोग को समझाऊंगा क्या होता हर एक चीज, चाहे वो कोई फॉर्मूला रहे, कोई डेरिवेशन रहे, ठीक है, या फिर कोई आपको चीजें समझने में डिफिकल्टी हो रहा है, बहुत ही आसान भाषा में एकदम सिंपलर वे में आपको समझाया जाएगा, ताकि आप लोग लॉन्ग टाइम तक याद रख पाओ और एग्जाम में अच्छा नंबर ला पाओ। समझ आए कि नहीं?